टोफ पाइब बेस्ट फाइजी प्रोसेसर स्पार्टपोंस अंडे 10,000 रुपीज तो गाइज अगर आप आज के समय पर इस प्राइज पॉइंट के अंदर एक अच्छा खासा फाइजी चिप्सर चारते हैं साथ में आपको अच्छी परफॉमेंस, तकड़े क्यामरास, लंबी चलने वाली बैटरी और तोर दमदार फीचर्स तो दोस्तो ये वीडियो काफी हेलफफुल होने वाली तो वीडियो के अंटर बने रहेगा और अगर आप हमाई शेयर पर नए हैं, तो चलने को सब्स्क्राइब और घंटी बटन को ज़रुर दबा दिजिएगा चलिए शुरू करते हैं, मेरा नाम है राम और गजजट नियूज जिंदी पे आप सभी का स्वागत है तो दो इस प्राइस पॉंट के अंदर हमें कुछ लिमिटेट 5G चिपसेट देखने को मिलते हैं, जहां पर हमें बेटर परफॉर्मेस वगिरा देखने को मिल जाती है और उन्ही के हिसाब से हमने यहाँ पर 5 स्मार्टफोन को पिक किया हुआ है, जो कि आपको इस प्राइस पॉंट के इनरे डेफिनेटली काफी अच्छी परफॉर्मेस निकाल करती देते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस लिस्ट को और बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पर यहाँ पर M6 Pro 5G करें इस फोन की, तो वैसे तो फोन का डिजाइन और लुक आपको हमेशा की तरह थोड़ा सा यूनीक देखने को मिल जाता है साथ ही साथ यह फोन पूरी तरह से glass build पर बना हुआ है हाला कि frame आपको plastic की मिलेगी और साथ ही साथ आपको यहाँ पर water और dust का production भी मिल जाता है सो build quality यहाँ पर आपको top notch मिलती है बात करें फोन की display गी, तो फोन के अंदर लगी हुए 6.79 इंचेस की एक बड़ी सी full HD plus वाली IPS LCD panel, Corning Gorilla Glass का protection दिया गया है 550 nits के आपको brightness मिल जाती है, 90 Hz की refresh rate और 180 Hz की test sampling rate सो overall display quality भी यहाँ पर आपको अच्छी दी गई है चलिए cameras की बात कर लेते हैं, तो back side में आपको यहाँ पर मिल जाते हैं वैसे यहाँ पर आपको काफी different modes बगेरा भी देखने को मिल जाएंगे और रही बात output गी तो आपको यहाँ पर daylight में decent output देखने को मिल जाते हैं वीडियो output गी बात करें तो front और back camera से आप यहाँ पर full HD की video record कर पाएंगे up to 30 fps चलिए बढ़ते हागे और बात करते हैं आप यहाँ पर फोन के chipset की तो इस फोन के अदर लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 का chipset जो कि दोस्तो 4NMP fabrication पर बना हुआ है और अच्छी बात यह है कि आपको बहुत अच्छी और लंबी battery backup निकाल कर देता है साथ साथ फोन की performance भी काफी कमाल की है यह स्मार्टफोन ओनते दूपर लगबख 4,37,000 के असपार स्कोर कर जाता है और gaming के लिए आपको यहाँ पर Adreno 613 का GPU देखने को मिल जाता है जो कि आपको यहाँ पर काफी अच्छी gaming भी करान में capable है साथ साथ फोन के अंदर LPDDR4X की RAM और UFS 2.2 का स्टोरेज भी लगा हुआ है तो performance आपको budget के साब से top notch मिलती है बात कर लिए आप यहाँ पर फोन के powerhouse की तो back side में आपको यहाँ पर 5000 मेच की battery और 18W की charging का support दिया गया है charger box के अंदर और charging के लिए टाइपस यवाली port भी आपको मिल जाती है कुछ other features की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता एक side mounted fingerprint sensor 3.5 mm का jack, single bottom firing speakers, साथ ही साथ hybrid card का option जहाँ पर आप एक साथ में एक 5G SIM और एक memory card लगा सकते हैं और यह smartphone आता है Android 13 base MIUI 14 पर रही बात 5G bands की तो यह smartphone अप टू 7 5G band के साथ में भी आता है सो overall देखा जाए तो complete package है तो अगर आप एक 5G smartphone ढूण रहे हैं और आपका बजट लगबग 10 से 11,000 रुपे है तो आप इस phone की तरफ देख सकते हैं बात कर लिए प्राइसेंग की तो 644 के लिए आपको देने होंगे 10,999 रुपे तो चली दूस्तों बात करता हैं लिस्ट के अगले phone की और यहां पर अमने रखा हुआ है Redmi की तरफ से latest launch Redmi का 13C 5G बात करें इस phone की दूस्तों तो यह smartphone भी आपको build quality के मामने में काफी कमाल का देखने को मिल जाता है साथ इस phone की थीकने से 8.1 mm और phone का weight है लगबख 192 grams और इन सभी के लवा आपको यहां पर हलके फुल के water और dust का production मिल जाता है सो ओर और phone की build quality और design दोनों ही काफी अच्छे देखने को मिलते है चलिए अब बात कलेते हैं phone के display की तो इस phone के अंदर आपको मिलती है 6.74 निचेस की HD Plus की IPS LCD पैनल साथी Corning Gorilla Glass का support आपको दिया गया है 600 nits तक की आपको यहां पर brightness मिल जाती है लेकिन फिर भी आपको यहां पर display quality से कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली चलिए बात करते हैं phone के cameras की तो back side में आपको दो cameras मिलेंगे main camera लोगा 50 megapixel का जो की F1.8 aperture के साथ में आता है साथी में आपको यहां पर एक AI lens देखने को मिल जाता है और front में आपको दिया गया 5 megapixel का selfie snapper सो यहां पर cost cutting काफी ज़्यादा की कही है बट ओर लगाना में आपको यहां पर camera performance की बात करें तो daylight में photos यहां पर decent legal करा जाती है जिसे आप above average कह सकते हैं और video quality की बात करें तो front और back दोनों ही camera से आप यहां पर full HD की video record कर पाएंगे up to 30 FPS और आपको बदा दू कि आपको यहां पर कोई भी EIS बगेर का feature भी नहीं दिया गया चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहां पर phone की performance की तो इस phone के अंदर आपको मिलता है 6NMBS Betatec Dimensity 60100 Plus का chipset और आपको बता दू कि यह smartphone आउन्तितु पर लगबग 38000 के आसपा स्कोर कर जाता है जो कि एक अच्छे स्कोर है और साथ ही साथ आपको यहां पर आम माली G57 MC2 का दो कोर का GPU देखने को मिलता है जो कि price point के अंदर आपको काफी अच्छी gaming कराने में capable है इन सभी के अलावा LPDDR4X की RAM और EFS 2.2 का storage आपको मिल जाता है तो performance के मामले में यह phone definitely एक अच्छा option है आपको performance वाईज आपर कोई भी शिकायत नहीं आने वाली रही बात phone के power house की तो back side में 5000 मेंच की battery और 18W की charging का support दिया गया है बर 200 box के अंदर आपको 10W का charger मिलता है so battery module भी देखा जाए दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा decent ही देखने को मिलता है और जैसा कि मैंने कहा काफी कुछ यहाँ पर cost cutting की गई है चलिए अब बात कर लेते कुछ other features की तो इस phone के अंदर आपको मिलता है side mounted fingerprint sensor 3.5 mm का jack single bottom firing speakers जिसके output आप decent कह सकते हैं इन सभी के अलावा कर हम card option की बात करें तो यहाँ पर सबसे अच्छी बात है क्योंकि आपको यहाँ पर dual 5G का support मिल जाता है साथ ही आप यहाँ पर memory card भी लगा सकते हैं रही बात 5G bands की तो यह smartphone up to 7 5G bands को support करता है तो यह भी अच्छी बात है बात कर लें pricing की तो 4GB RAM और 128GB storage के लिए इस समय आपको पे करने पड़ेंगे 10,99991 रपय बढ़ दूसर इस smartphone की sale चल रही है और इस दोरान आपको यहाँ पर ICCA bank के credit card पर 1000 रुपीज का off मिल रहा है यानि effectively यह phone आपको मिलेगा 10,000 रुपे की कीमत पर तो इस price point की अदर देखेंगे तो definitely एक अच्छा option है अगर आप चाहें तो इसे भी देख सकते हैं चल यह बढ़ते आगे और बात करते हैं लिस्ट के अगले phone की अगला smartphone अमने रखा हुआ है उन users के लिए जो कि भाई अब भी Nokia के fan है और उन्हें Nokia की तरफ से कोई अच्छा phone लेना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Nokia का G42 5G तो यह phone आपको पूरी तरह से plastic build पर मिल जाता है build quality काफी strong दी गई है और अच्छी बात यह है कि सिर्फ 8.6 mm की thickness और 193 grams के साथ में आता है तो phone काफी sleek और lightweight है और इसी के साथ में आपको यहाँ पर हरके full के water और dusk का production भी मिल जाता है तो build quality में आपको यहाँ पर कहीं भी कोई शिकायत नहीं आने बाली है चलिए बात करते हैं आप यहाँ पर phone के display की तो इस phone के अंदर आपको मिलती है 6.56 inches की एक HDD plus वाली IPS LCD panel साथी corny gorilla glass 3 का protection 570 nits तकी brightness दी गई है तो indoor और outdoor में visibility की भी कोई शिकायत नहीं आने वाली है साथी साथ 90 Hz की refresh rate और 180 Hz की dust sampling rate आपको मिलती है So overall display quality में आपको यहाँ पर थोड़ा सा compromise करना पड़ेगा रही बात अब यहाँ पर phone के cameras की तो back side में आपको यहाँ पर 3 cameras मिलते हैं Main camera लगा है 50 megapixel का जो की F1.8 aperture के साथ में आता है 2 megapixel का macro, 2 megapixel का depth और 8 megapixel का selfie snapper मिलता है Front और back दोनों ही camera daylight में काफी अच्छे perform करते हैं Daylight में फोटोस में कोई शिकायत नहीं आती है साथी साथ आपको यहाँ पर night mode भी दिया गया है जो की काफी अच्छा perform कर लेता है बात करें वीडियो recording की तो back camera से आपको यहाँ पर Full HD की वीडियो recording का option मिल जाएगा Up to 30 fps चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर फोन की performance की तो इस phone के अंदर आपको मिलता है 880 Base Qualcomm Snapdragon 480 Plus का 5G chipset जिसके अंदर लगा हुआ है Adreno 619 का GPU जो की इस price point में आपको काफी अच्छी gaming भी करा देता है जी हाँ दोस्तों यह smartphone अंतुत उपर लगबग 3,80,000 के असपा स्कोर करता है साथ इस phone के अंदर आपको LPDDR4S RAM और EMC 5.1 का storage देखने को मिल जाता है तो overall performance price आपको यहाँ पर कोई खास दिकत नहीं आती चलिए फिर अब बात करेते हैं phone के power house की तो back side में आपको यहाँ पर 5000 मेच की battery मिलती है phone यहाँ पर 20W की charging को support करता है charger box के अंदर और charging के लिए type C वाली port आपको मिल जाती है वैसे दोस्तो phone का backup काफी अच्छा है normal using पर आपको यह smartphone एक से डेर दिन का backup बहुत आराम से देता है चलिए फिर अब बात कलते हैं यहाँ पर कुछ extra features की तो इस phone के अदर आपको मिलता है side mounted fingerprint sensor 3.5 mm का jack single bottom firing speakers जिसकी audio quality काफी loud है तो यह अच्छी बात है और रही बात card option की तो आपको यहाँ पर hybrid guard का option भी मिल जाता है आप यहाँ पर एक साथ में दो 5G SIM या फिर एक 5G SIM और एक memory card लगा सकते हैं रही बात user interface की दोस्तों तो यह smartphone आता है latest android 13 पर जहाँ पर आपको किसी भी प्रकार के कोई भी blot pairs वगरा देखने को नहीं मिलते हैं और तो और अच्छी बात यह है कि 2 साल के आपको यहाँ पर major update और 3 साल के security updates भी देखने को मिलेंगे तो यह भी अच्छी बात है और रही बात 5G bands की गाईज तो यह smartphone लगपक सारे ही 5G bands को support करता है तो आपको यहाँ पर इसमें भी को issue नहीं आने वाले है तो अगर आपको यहाँ पर एक good design, अच्छा क्यामरा, लंबी चलने वाली battery और अच्छी performance वगरा चाहिए तो आप इस phone की तरफ देख सकते हैं बात कर ले pricing की, तो 6G piramics और 28GB storage के लिए आपको देने होंगे 9999 बिरपे Price point के अंदर देखेंगे तो काफी कममाल का package है, अगर आप चाहें तो Nokia के smartphone को भी यहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए दोस्तो बात करते हैं, लिस्ट के अगले phone की और अगला smartphone हम रखा हुआ है आप पर Motorola की तरफ से latest launch Moto G34 5G बात करें इस phone की, तो design आपको as usual हमिशा की तरफ वैसा ही देखने को मिलने वाला है लेकिन दोस्तो back side में आपको यहाँ पर wagon leather का support दिया गया है जिसकी वज़े से यह smartphone आपको premium build के साथ में मिलेगा और हाँ दोस्तों यह smartphone 8mm की thickness और 183 grams के साथ में आता है और रही बात in hand failing की तो in hand में आपको यहाँ पर कोई भी इशू नहीं आने वाले है रही बात phone के display की तो इस phone के अंदर आपको मिलती है 6.5 inches की HD plus वाली IPS LCD पैनल साथ ही आपको यहाँ पर panda glass का support देखने को मिलेगा 5 18 minutes तक की peak brightness दी गई है तो indoor और outdoor में visibility की आपको कोई भी शिकायत नहीं आएगी और सबसे अच्छी बात 120 Hz तक की high refresh rate और 240 Hz की test sampling rate आपको मिलती है तो ओरो दोसों यहाँ पर जो display quality है price point के अंदर देखेंगे थोड़ से decent है अगर यहाँ पर full HD plus का resolution होता तो फिर यहाँ पर display quality definitely काफी अच्छी होती चलिए बात करते हैं आप यहाँ पर phone के cameras की तो back side में आपको यहाँ पर दो cameras मिलेंगे main camera लगा है 50 megapixel का जो के f1.8 aperture के साथ में आता है साथी में 2 megapixel का आपको यहाँ पर एक macro sensor भी दिया गया front की बात करें तो front में आपको मिलेगा 16 megapixel का selfie snapper camera center phone का ठीक है और रही बात image output की तो आपको यहाँ पर daylight में decent type के output देखने को मिल जाते हैं लेकिन अच्छी बात यह है दोस्तों कि अगर आप यहाँ पर चाहें तो color को enhance कर सकते हैं आपको यहाँ पर काफी different modes और काफी सारे features बगेरा दिये गए तो आप अपने photo quality को और enhance कर सकते हैं रही बात video quality की तो आप यहाँ पर front और back camera से full HD की video को record कर पाएंगे up to 30 fps और साथ इसाथ आपको यहाँ पर macro camera से भी video recording का option दिया गया है तो यह भी अच्छी बात है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं performance की तो दोस्तो इस price point के अंदर definitely one of the fastest smartphone आपको यहाँ पर मिलता है smartphone के अंदर लगा हुआ है 6NM based Qualcomm Snapdragon 695 का powerful chipset और दोस्तो यहाँ पर आपको gaming के लिए मिलता है Adrono 619 का GPU और अच्छी बात है कि smartphone अंदर दो पर लगबग 4.5 लाग क्या स्पार स्कोर कर जाता है तो इस price point के अंदर देखेंगे तो इस तो definitely one of the fastest smartphone है और इसी के साथ में आप यहाँ पर high level की setting पर भी gaming वगएर कर सकते तो यह अच्छी बात है साथ यह साथ आपको LPDDR4X की RAM और UFS 2.2 का storage भी दिया गया है तो overall performance के वादि में definitely तो काफी अच्छा phone है अब बात करते हैं powerhouse की तो backside में 5000 मिच की battery लगी हुई है और 20W की charging का support आपको मिलेगा charger box के अंदर दिया गया है charging के लिए Type-C वाली port भी आपको मिलती है कुछ other features की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है side mounted fingerprint sensor 3.5 mm का jack single bottom firing speaker जिसके output दोस्तो definitely अच्छे हैं यहाँ आपको यहाँ पर Dolby Atmos का support भी दिया गया है तो output में आपको यहाँ पर कोई issue नहीं आने बाले card option की बात करें तो आपको यहाँ पर hybrid card का slot मिलेगा तो आप यहाँ पर एक साथ में 2 5G SIM या फिर 1 5G SIM और एक memory card लगा सकते हैं और सबसे अच्छी बात दोस्तो यह smartphone Android 14 पर launch किया गया और आपको यहाँ पर एक साल का major update भी देखने को मिलेगा इन सभी के अलावा आपको यहाँ पर 13 5G band का support मिलता है साथ ही IP52 rating के साथ में आता है तो हलका फूल का water और dusk का production भी आपको मिल जाएगा और हाँ दोस्तो यह smartphone VONR के support के साथ में आता है यानि कि आप यहाँ पर 5G पर voice calling वगेरा भी कर सकते हैं तो यह अच्छी बात है और इतना ही नहीं आपको यहाँ पर carrier aggregation का भी support दिया गया है तो overall यह smartphone इस price point के अंदर definitely काफी अच्छा package है तो चलिए बात करते हैं यह दोस्तो बढ़ते हैं अगले phone की तरफ और अगला smartphone आपको definitely काफी अच्छी performance निकाल कर देता है और यह smartphone है आपको Realme का C65 5G बात करें फोन की तो यह phone भी आपको design और look के मामले में Realme 12 series की तरह ही रेखने को मिलने वाला है design language में आपको यहाँ पर कोई खास changes देखने को नहीं मिलेंगे हालाकि यह smartphone भी आपको polycarbon back के साथ में मिल जाएगा और साथ ही आपको यहाँ पर IP54 की rating बिल जाती है तो हलके full के water और dust protection के साथ में आता है वैसे आपको बतातू कि phone 7.9 mm की thickness और 190 gram के साथ में आता है साथ में आपको यहाँ पर लगबग 600 नीट्सक की peak brightness देखने को बिलती है तो यहाँ पर brightness थोड़ी से और अच्छी हो सकती थी हालाकि indoor में आपको कोई खास हिकायत नहीं आगी लेकिन outdoor में आपको यहाँ पर थोड़ से issues देखने को मिलेंगे वहीं पर बात करें gaming की तो 120 Hz तक के high refresh rate और 240 Hz के आपको यहाँ पर test sampling rate मिलती है सो price point के अदर देखेंगे तो display quality आपको यहाँ पर थोड़ी सी decent मिलती है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर phone के cameras की तो back side में आपको यहाँ पर दो camera's मिल जाते हैं main camera 50 megapixel का जो की F1.8 aperture के साथ में आता है साथी साथ आपको यहाँ पर 2 megapixel का एक macro sensor देखने को मिल जाएगा फ्रेंट की बात करें तो आपको मिलता है 8 megapixel का selfie snapper camera setup phone का यहाँ पर अच्छा दिया गया है और अच्छी बात यह है कि daylight में photos भी काफी अच्छी आती है लेकिन कभी कभी यह smartphone थुड़ा सा photos को overexpose भी कर देता है बाकि daylight में आपको photos में कोई खास इशू देखने को नहीं मिलते और हाँ दोस्तों अगर हम बात करें वीडियो recording की तो front और back camera से आप यहाँ पर maximum full HD की video record कर पाएंगे up to 30fps तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पर फोन की performance की इस फोन के अदर आपको मिलता है 6NM based MediaTek Dimensity 6300 का chipset जी यहाँ दोस्तों यह एक latest chipset है जो कि आपको इस smartphone के दर देखने को मिल जाता है और अगर हम बात करें on to to score की तो 4,3,000,000 के असपास ही smartphone स्कोर कर जाता है साथी साथ LPDDR4X की RAM और EFS 2.2 का storage भी आपको मिल जाता है सो ओर वल देखेंगे तो performance में यानि की daily uses में आपको यहाँ पर कोई खास दिकत नहीं आती है और साथ साथ यह smartphone आपको HD setting पर up to 40 fps तकी gaming कराने में capable है लेकिन अभी यहाँ पर एक छोटा सा issue भी है कि यहाँ पर gaming के टाइम पर यह smartphone हलका सा heat होता है और उस दोराण touch यहाँ पर थोड़ा सा ठीक तरसे काम नहीं कर पारता तो इस बात को ध्यान भी रखिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन के पावर आउस की तो बैक साइड में 5000 मिच की बैटरी लगी हुई है लगा सकते हैं वैसे UI की बात कर ले तो यह smartphone latest Android 14 पर आता है जहाँ पर आपको मिलता है Realme का UI 5.0 और सबसे अच्छी बात आपको यहाँ पर दो साल के मिजर अपडेट और तीन साल के security patches का support भी देखने को मिल जाएगा रही बात 5G bands की तो यह smartphone up to 9 5G band को support भी करता है तो देखा या तो यह complete phone है अगर आप चाहें तो smartphone की तरब भी देख सकते हैं बात कर ले pricing की तो 4GB RAM और 128GB श्टोच के लिए आपको देने होंगे 11,4992 रुपे वैसे smartphone का 4 और 64 वालो वेरेंट आपको मिल जाता है 10,492 रुपे की इमत पर तो आप चाहें तो इन में से कोई भी वेरेंट यहाँ पर चेकाउट कर सकते हैं सभी के लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएंगे तो एक बार जरूर देख लिजेगा और इसी के साथ मैं उमीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आयोगी तो लाइक और शेर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को जरूर दबा दीजेगा चलिए मिलते हैं सी को और वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें धन्यवाद